Hello everyone, welcome back to our channel. आज के इस video में मैं फाइव ऐसे स्टेप्स share करने वाली हूँ आप लोगों के साथ, जिसकी हेल्प से आप बच्चों को बहुत आसानी से addition and subtraction सिखा सकते हैं। आपके बच्चे Lkg क्लास में हैं या Ukg क्लास में हैं और आप चाहते हैं कि उनका जो addition and subtraction का कॉन्सेप्ट है वो बहुत अच्छा हो, यानी बहुत स्ट्रांग हो, ताकि आगे तक उन्हें वो हेल्प करे addition and subtraction को समझने में। तो एंड तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट स्टेप है काउंटिंग की, जिसमें बच्चों को वन टू ट्वेंटी तक काउंटिंग जो है आनी चाहिए। काउंटिंग बच्चे पहले सीख लेते हैं, उसके बाद में बच्चों को addition वगैरह सिखाया जाता है। तो जब आप काउंटिंग सिखाए तो वन टू ट्वेंटी तक फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड दोनों ही तरह की काउंटिंग बच्चों को सिखाए, ये उन्हें addition and subtraction दोनों में ही हेल्प करेंगी। तो ट्वेंटी तक की जो काउंटिंग है बच्चों को बहुत अच्छे से लिखना और पढ़ना दोनों ही आना चाहिए, ताकि जब वो addition करे या वो subtraction करे तो वो कोई गलती ना करे। सेकेंड स्टेप है यूज टॉयज, पेंसिल्स और other things. Also use words like add, plus, more. पहले आपको addition ही सिखाना है, subtraction और addition दोनों जो कॉन्सेप्ट है साथ में नहीं सिखाना है। बच्चे दोनों में से एक भी चीज़ अच्छे से नहीं सीख पाएंगे। तो पहले आप addition अच्छे से सिखाइए बच्चों को, क्योंकि वो थोड़ा सा इजी हो जाता है। फॉरवर्ड काउंटिंग आएगी उसमें, आप देखेंगे भी कि फॉरवर्ड काउंटिंग बच्चे ज़्यादा आसानी से कर पाते हैं, बैकवर्ड काउंटिंग में वो थोड़ा टाइम लेते हैं सीखने में। तो इसीलिए addition आप पहले सिखाइए। addition जब बहुत अच्छे से बच्चों को बनने लग जाए, उसका कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ आ जाए, उसके बाद ही आप subtraction जो है बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाइए। डायरेक्ट आपको नंबर्स पे बच्चों को नहीं सिखाना है addition and subtraction. पहले आपको बच्चों को उसका जो कॉन्सेप्ट है ऐड करने का, प्लस करने का, वो कॉन्सेप्ट बच्चों को समझाना है, सिखाना है कि आखिर क्या कॉन्सेप्ट होता है addition का। तो उसके लिए आप पहले बच्चों को उनके टॉयज के थ्रू सिखा सकते हैं, या बच्चे क्योंकि Lkg के पेंसिल्स यूज़ करते हैं तो आप पेंसिल्स की हेल्प लेके उन्हें सिखा सकते हैं addition. तो बच्चों की जैसे छोटी छोटी कार्ड्स होती है, आप उनका यूज़ कर सकते हैं उन्हें addition सिखाने में। जब वो खेलते हैं अपने टॉयज से, उस वक्त आप बच्चों को ये चीज़ सिखा सकते हैं, उनसे पूछ सकते हैं, या उनकी पेंसिल्स का यूज़ कर सकते हैं, या किसी और भी चीज़ है आपके पास उनका यूज़ कर सकते हैं आप। ये जैसे ब्लॉक्स वगैरह होते हैं उसका यूज़ कर सकते हैं addition या subtraction सिखाने में। उसी के साथ में आपको वर्ड यूज़ करना है जैसे ऐड, प्लस, मोर। मेरे पास में जैसे इस तरह से कुछ स्केच पेन्स हैं, आप इनका भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसे सिखाने के लिए जैसे इस तरह से देखिए फोर पेन्स आपने दे दिए बच्चों को, आपके पास ये फोर पेन्स हैं, मैं इसमें टू पेन्स और ऐड कर देती हूँ। ऐड वर्ड हो गया, उसका यूज़ आप पहले सिखाइए बच्चों को। तो ऐड कर दिए हैं, तो अब आपके पास टोटल कितने पेन्स हैं, तो बच्चे काउंट करेंगे one two three four five six, six pens हैं।
या इसी में आप प्लस का यूज कर सकते हैं कि जैसे ये मान लीजिए सिक्स पेन्स है, इसमें मैं टू पेन्स और प्लस कर देती हूँ। अब बताइए आपके पास कितने पेन्स हैं, तो बच्चे काउंट करेंगे one two three four five six seven eight, eight pens हैं। तो इस तरह से आप बच्चों को सिखा सकते हैं। पहले आपको खेल खेल में ही बच्चों को जो है ये कॉन्सेप्ट सिखाना है। या आप चाहे तो इस तरह के स्टिकर्स का यूज कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर स्टार्स है तो ये आपने लेना है और यहाँ पर पेस्ट करना है। You have one star, I gave you one more, how many stars do you have now. तो कितने स्टार्स है बच्चे काउंट करेंगे one two. I add one more, how many do you have now. तो बच्चे काउंट करेंगे वन टू थ्री। तो इस तरह से आप एडिशन का जो कॉन्सेप्ट है ये सिखा सकते हैं। सेम इसी तरह से Subtraction आप बच्चों को जब सिखाए तो ऐड की जगह Subtraction का या सब्ट्रैक्ट का यूज करेंगे, प्लस की जगह माइनस का और मोर की जगह लेस का यूज करेंगे। तो इस तरीके से आपको ये पहले कॉन्सेप्ट जो है बच्चों को Addition का सिखाना है, नंबर्स में जब आप Addition या Subtraction सिखाए उसके पहले। ये वर्ड्स अगर आप यूज करते हैं बच्चों को सिखाने में तो उन्हें और आसानी होगी, जब वो Addition करेंगे तो उन्हें जो कॉन्सेप्ट है वो और अच्छे से क्लियर होगा, वर्ड्स उनके ही वो समझ जाएंगे। क्योंकि कई बार हम कहते हैं प्लस करना है प्लस करना है, लेकिन उसके बाद भी बच्चे माइनस कर देते हैं यानी सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, क्योंकि वो ये वर्ड्स के मीनिंग को अच्छे से नहीं समझ पाते हैं। तो अगर आप ये वर्ड्स पहले ही बच्चों को रटवा देंगे, बार बार उन्हें इसके बारे में बताएंगे, सिखाएंगे, तो बच्चे जब वो क्वेश्चंस करेंगे तो उन्हें और आसानी होगी। नेक्स्ट स्टेप है addition with pictures and sign plus. अब आपको प्लस का जो साइन है वो इंट्रोड्यूस करवाना है बच्चों को। उसके लिए पहले आपको पिक्चर Addition बच्चों को करवाना है। इसमें जैसे कि यहाँ पर आपको पिक्चर्स ड्रॉ करनी है बच्चों को, यहाँ पर देखिए प्लस का साइन है, इसे आपको पढ़ने के लिए कहना है, जैसे कि वन मैंगो प्लस वन मैंगो, कितने मैंगोज हो गए हैं। इक्वल्स टू के बाद हमें लिखना है, इक्वल्स टू का मतलब बराबर होता है, यानी यहाँ जितने पिक्चर्स बच्चे देखेंगे वही यहाँ पर उन्हें नंबर लिखना है। तो वन टू, यहाँ पर कितने मैंगोज हैं, टू मैंगोज हैं। इसी तरह से one two three four five stars plus one two three stars, तो फाइव प्लस थ्री स्टार्स कितने हो जाएंगे, one two three four five six seven eight. तो यहाँ पर लिखना है एट। फिर यहाँ पर जब इस तरह से करवा दे आप तो फिर बच्चों को आपको नंबर्स लिखने के लिए भी कहना है। जैसे यहाँ पर पिक्चर्स बच्चे देखेंगे, जितनी पिक्चर्स है वो नंबर यहाँ लिखेंगे, यहाँ जितनी पिक्चर्स है यहाँ लिखेंगे और ऐड करके यहाँ पर लिखना है। One two three four five six, six है तो यहाँ पर सिक्स लिखेंगे। One two three four five, five है तो यहाँ पर फाइव लिखेंगे। अब टोटल बच्चों को बताना है तो one two three four five six seven eight nine ten eleven, यहाँ पे आ जाएगा 11। 1 2 3 4, यहाँ पर लिखेंगे 4, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 यहाँ पर लिखना है। हर स्टेप को सिखाने में आपको कुछ वक्त लेना है, यानी कि उसकी प्रैक्टिस जो है आपको बहुत अच्छे से करवानी है। जैसे फर्स्ट स्टेप आपने करवाई बच्चों को तो उसकी प्रैक्टिस आप अच्छे से करवाइए, उसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर आएंगे, उसकी प्रैक्टिस आपको अच्छे से करवानी है, जल्दबाजी नहीं करना है। अगर आप चाहते हैं कि आगे तक के लिए ये जो addition and subtraction का कॉन्सेप्ट है ये बच्चों को अच्छे से समझ आए, क्योंकि आगे जब बड़ी क्लास में बच्चे जाते हैं तो वो तो और टफ होता ही है, साथ में ही वर्ड प्रॉब्लम्स आ जाती हैं जो कि काफ़ी ऐसे बच्चे होते हैं जो नहीं समझ पाते हैं। Addition करना है या subtraction करना है ये वो कैसे समझेंगे उस चीज़ को, वर्ड प्रॉब्लम्स को रीड करके, तो उसके लिए आपको ये हेल्पफुल रहेगा। जब तीनों स्टेप्स अच्छे से हो जाए उसके बाद हम फोर्थ स्टेप पे आएंगे जहां पर कि हम नंबर्स को ऐड करना सिखाएंगे। तो जब आप नंबर्स को ऐड करना सिखाएं तो सबसे पहले आप 1 टू 5 नंबर्स लेंगे और सिर्फ इन्हीं में आप addition सिखाएंगे बच्चों को, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट नया है तो बच्चे थोड़ा टाइम लेंगे। फिर उसके बाद में आप 10 तक के नंबर्स के लिए आप सिखा सकते हैं, यानी 1 टू 10 तक नंबर्स। क्योंकि हमने बच्चों को 1 टू 20 तक ही काउंटिंग सिखाई है तो आपका जो addition का रिजल्ट आएगा यानी कि जो सम आएगा वो आपका 20 के ऊपर ना जाए, ये कोशिश आपको करनी है। दूसरी चीज, हमेशा सिंगल डिजिट नंबर्स का ही यूज करना है। आप ऐसे नहीं करेंगे कि आपने 15 प्लस 3 कर दिया या 11 प्लस 2 कर दिया या 12 प्लस 12 कर दिया, इस तरह से नहीं सिखाना है आपको। सिर्फ 1 डिजिट के नंबर्स जो होते हैं छोटे-छोटे उनका यूज करना है। अब यहाँ पर देखिए मैंने 1 टू 5 नंबर्स तक मुझे सिखाना है तो मैंने 1 में 1 को प्लस करना सिखाया, फिर 2 में 1 को प्लस करना, फिर 3 में 1 को प्लस करना, यानी कि हमने 5 तक के नंबर्स को सिर्फ 1 से प्लस करना पहले आप सिखाएंगे, फिर 5 तक के नंबर्स को 2 से प्लस करना सिखाएंगे। इस तरह से स्टेप बाय स्टेप जब आप सिखाएंगे ना तो बच्चे और आसानी से सीख पाएंगे। इसमें आप चाहे तो बच्चों को सर्कल ड्रॉ करने के लिए कह सकते हैं, जितने नंबर्स है उतने सर्कल या उतने लाइंस जो है वो ड्रॉ करनी है बच्चों को। यहाँ पर है 1 तो हम 1 सर्कल ड्रॉ करेंगे, यहाँ पर भी है 1 तो हम 1 सर्कल ड्रॉ करेंगे। अब हम इन्हें टोटल देखेंगे कितने सर्कल्स है, तो 1 2, या इसे क्रॉस करने के लिए कह सकते हैं 1 2, तो यहाँ पर आ जाएगा 2, यहाँ पर 1 2 और यहाँ पर 1। अब टोटल कितने हो गए 1 2 3। फिर यहाँ पर है 1 2 3 और यहाँ पर है 1 1 2 3 4। तो आप एक चीज देखेंगे कि जो भी हमारा नंबर है यानी जो ऊपर जो भी नंबर हमारे आएंगे उसमें जब हम 1 को प्लस करते हैं तो हमारे जो काउंटिंग होती है ना, आप देखिए नेक्स्ट नंबर आ रहा है। तो इससे आप ये वाला कॉन्सेप्ट भी बच्चों को समझा सकते हैं कि जब हम 1 को ऐड करते हैं तो देखो नेक्स्ट नंबर हमें मिल रहा है, तो और आसानी हो जाएगी बच्चों को ऐड करने में।
फिर इसी तरह से आपको ये पूरा एडिशन बच्चों को सिखाना है। फिर इसी में आप थ्री को ऐड करना, यानी वन टू फाइव नंबर्स ले लेंगे, उसमें थ्री को ऐड करना, फिर फोर को ऐड करना, फिर फाइव को ऐड करना, इस तरह से आप सिखा सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस करवाएंगे उतने ज्यादा अच्छे से बच्चे इस कॉन्सेप्ट को समझ पाएंगे। नेक्स्ट स्टेप है एडिशन और नंबर लाइन। नंबर लाइन जो है ये Ukg से सिखाया जाता है, लेकिन मैं कहूंगी आप जीरो टू टेन तक के नंबर्स की नंबर लाइन ड्रॉ करके और उन्हें Lkg में ही इसे आप सिखाइए। ये भी एक बहुत आसान तरीका है बच्चों को एडिशन सिखाने का। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है टू प्लस थ्री, हमें टू में ऐड करना है थ्री को, तो जीरो से हम पहले जो फर्स्ट नंबर है उस पर आएंगे, यानी जीरो से हम डायरेक्ट आ जाएंगे टू पर। अब इसके बाद में थ्री लिखा है तो अब हम एक एक स्टेप आगे बढ़ेंगे, वन टू थ्री, यानी थ्री टाइम्स जंप करेंगे। तो कितना आया हमारा आंसर? फाइव। तो यहाँ पर हम लिखेंगे फाइव। इसी तरह से फोर प्लस थ्री हमें करना है तो हम पहले फोर पर जंप करेंगे, यहाँ से डायरेक्ट फोर पर आएंगे, उसके बाद थ्री लिखा हुआ है तो थ्री टाइम्स करना है, तो वन टू थ्री, आंसर आया है सेवन। इन फाइव स्टेप्स को फॉलो करके आप बहुत अच्छे से और बहुत आसानी से एडिशन एंड Subtraction का जो कॉन्सेप्ट है ये Lkg एंड Ukg के बच्चों को सिखा पाएंगे। वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। Thank You For Watching.